हमारे पास यहाँ पे एक सवाल दिया हुआ है। A red disc spins with angular velocity omega and a point on the edge moves at velocity v. यानी कि हमारे पास एक रेड डिस्क है और ये स्पिन कर रही है, तो ये अपने सेंटर के अबाउट गोल गोल घूम रही है विथ angular velocity omega. अब देखो ओमेगा एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए उसके ऊपर एरो बना हुआ है। ये डिस्क जो है या तो एंटी क्लॉकवाइज घूम सकती है या तो क्लॉकवाइज घूम सकती है। तो यहाँ पे मान लेते हैं कि ओमेगा एक पॉजिटिव वेरिएबल है, यानी कि ये जो डिस्क है ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है और इसकी angular velocity दी हुई है omega and a point on the edge moves at velocity v। Edge पे एक पॉइंट लेते हैं और ये जो पॉइंट है वो वेलोसिटी v के साथ मूव कर रहा है। अब देखो, अगर तुम किसी सर्कुलर ट्रैक पे दौड़ रहे हो तो तुम उस सर्कल के सेंटर का चक्कर काट रहे होगे, इसलिए तुम्हारी angular velocity होगी। और क्योंकि तुम्हारा पोजीशन चेंज हो रहा होगा हर एक समय पे, हर एक टाइम पे, इसलिए तुम्हारी एक लीनियर वेलोसिटी भी होगी। और उसी तरह इस पॉइंट का भी पोजीशन चेंज हो रहा है, इसलिए इस पॉइंट की भी एक लीनियर वेलोसिटी है। और अगर मैं बोलूँ इस मोमेंट पे, इस क्षण पे इसकी वेलोसिटी किस डायरेक्शन में होगी, तो तुम बोलोगे कि वो टेंजेंशियल दिशा में होगी, होगी ऐसे टेंजेंशियल दिशा में। और ये है दी हुई हमें वेलोसिटी v, और ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब आगे बढ़ते हैं। अब blue disc spins with angular velocity 2 omega, तो हम यहाँ पे एक ब्लू डिस्क बना लेते हैं और इसकी angular velocity दी हुई है 2 ओमेगा, यानी कि ये भी गोल घूम रहा होगा अपने सेंटर के अबाउट, लेकिन ये जो है दुगनी angular velocity के साथ घूम रहा होगा, यानी कि ये सेम समय में दुगना एंगल कवर कर लेता है कंपेयर टू ये लाल वाला डिस्क। और ये भी पॉजिटिव है, इसलिए ये भी एंटी क्लॉकवाइज जा रहा होगा, एंटी क्लॉकवाइज 2 omega with a point on the edge moving at velocity 2v। तो इसके भी एज पे हम लोग एक पॉइंट ले लेते हैं यहाँ पे, और ठीक इसी तरह इसकी भी एक वेलोसिटी होगी, और इसकी वेलोसिटी दी हुई है कि ये है 2v। तो ये क्योंकि दुगनी होगी इस वेलोसिटी की, इसलिए इसका जो मैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का एरो बनाऊंगा वेक्टर, वो दुगना लंबा होना चाहिए, है ना। और ये है 2v। अब सवाल ये पूछता है कि which disc has a larger radius, इन दोनों डिस्क में से किस डिस्क का रेडियस सबसे बड़ा है। तो मान लेते हैं कि रेड वाले जो डिस्क है इसका रेडियस है आर रेड, और जो ब्लू वाली डिस्क है इसका रेडियस है आर ब्लू। तो अब मैं इन दोनों रेडियस को कैसे कंपेयर कर सकता हूं? मेरे पास दिया हुआ है angular velocity और लीनियर वेलोसिटी, और आर रेडियस पूछा जा रहा है। तो क्या कोई फॉर्मूला है जो कि इन तीनों को कनेक्ट करता है? तो हाँ, हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि angular velocity का magnitude into radius r is equal to linear velocity का मैग्नीट्यूड v। और अगर तुम दोनों साइड angular velocity के मैग्नीट्यूड ओमेगा से डिवाइड कर दो तो तुम्हारे पास आ जाएगा R radius is equal to linear velocity का magnitude divided by angular velocity का मैग्नीट्यूड, और इसकी मदद से हम रेडियस निकालने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा R red, radius of red disc is equal to linear velocity का मैग्नीट्यूड, और वो होगा स्पीड, इंस्टेंटेनियस स्पीड, और वो यहाँ पे है v divided by angular velocity का मैग्नीट्यूड, और वो है ओमेगा। और यहाँ पे सिमिलरली अगर मैं ब्लू के लिए निकालूं आर ब्लू, आर ब्लू, तो ये आ जाएगा लीनियर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड जो कि है two v divided by angular velocity का मैग्नीट्यूड जो कि है टू ओमेगा। तो यहाँ टू से टू कट जाएगा ऊपर से, और फाइनली मेरे पास बच के आएगा v बाई ओमेगा। और अगर तुम देखो तो रेड वाली रेडियस, रेड वाली डिस्क का रेडियस भी उतना ही आया है v बाई ओमेगा। तो यानी कि इन दोनों डिस्क का रेडियस सेम होने वाला है, सेम होने वाला है।